नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है competition community में। मैं हूं आनंद कुमार। आज के इस वीडियो में हम पिछले कुछ दिनों का नेशनल और इंटरनेशनल current affair एनालिसिस करने जा रहे हैं और आज का हमारा सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। सेशन की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप हमसे रेगुलर बेसिस पे अपडेटेड रहना चाहते हैं तो यूट्यूब के अलावा आप हमारे इन तीन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जरूर जुड़िएगा, जिसमें पहला है टेलीग्राम, फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम। तीनों का लिंक मैंने यहीं अवेलेबल करवा दिया है। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको इन तीनों का लिंक मिल जाएगा, तो इस प्लेटफॉर्म से भी जरूर जुड़िएगा क्योंकि हम यहाँ भी डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट अवेलेबल करवाते रहते हैं। चलिए आज का हम अपना सेशन शुरू करते हैं। तो आज के इस सेशन में जो हमारे पास सबसे पहला टॉपिक है, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बीच अगर आप देखोगे, कुछ रेटिंग एजेंसीज की बात कर लो या फिर कुछ एक्सपर्ट के व्यूज़ ले लो, तो इनके अनुसार पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था के साथ भारत की अर्थव्यवस्था भी पटरी से उतर चुकी है और इसे वापस से पटरी पर लाने के लिए, यानी कि वापस से गति प्रदान करने के लिए भारत सरकार के अलावा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से भी अलग अलग प्रयास किए जा रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने एनालिसिस किया था कि आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत भारत सरकार ने अर्थव्यवस्था को गति प्रदान करने के लिए बीस लाख करोड़ रुपए के पैकेज का अनाउंसमेंट किया है और अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बैठक में कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। तो आज के इस पहले टॉपिक में हम इन्हीं फैसलों पर नजर डालते हैं। सबसे पहले बात रेपो रेट की, इसे चार पॉइंट चार ज़ीरो परसेंट से कट करके चार परसेंट पर कर दिया गया है और reverse repo rate three point seven five percent से कट करके यहाँ पर तीन पॉइंट तीन परसेंट पर कर दिया गया है। रेपो रेट क्या होता है? वह दर जिस पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया विभिन्न बैंकों को लोन देती है। और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है? वह रेट जिस पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया विभिन्न बैंकों से ऋण लेती है। अगर आप कुछ सालों के, यानी कि दो तीन सालों के रेपो रेट की स्थिति या फिर रिवर्स रेपो रेट की स्थिति देखना चाहते हो तो यहाँ पर देख सकते हो इस ग्राफ में दो हज़ार अठारह सितंबर की बात करें तो यहाँ पर रिवर्स रेपो रेट था छह पॉइंट दो पाँच परसेंट। ये जो नीले कलर का आपको ग्राफ दिख रहा है ये रिवर्स रेपो रेट का है और ये ऊपर में जो आपको येलो कलर का ग्राफ दिख रहा है ये है आपका रेपो रेट का। तो सितंबर दो हज़ार अठारह में रेपो रेट था छह पॉइंट पाँच परसेंट और रिवर्स रेपो रेट कितना था छह पॉइंट दो पाँच परसेंट। और अगर आप दो हज़ार उन्नीस के लास्ट में चले जाते हो, दिसंबर का देखते हो, तो यहाँ पर आपका जो रिवर्स रेपो रेट था वो चार पॉइंट नौ ज़ीरो परसेंट था और यही आपका रेपो रेट पाँच पॉइंट एक पाँच परसेंट था। इसके अलावा जब लॉकडाउन हुआ, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से जब लॉकडाउन हुआ, तो उस समय भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पाँच पॉइंट एक परसेंट से रेपो रेट को कट करके चार पॉइंट चार ज़ीरो परसेंट पर कर दिया था और इसके बाद बाईस मई को रेपो रेट जो है चार पॉइंट चार ज़ीरो परसेंट से कट करके चार परसेंट पर कर दिया है। तो ध्यान रखिएगा, इसका वैल्यू एडिशन आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। इसके अलावा आरबीआई के कुछ महत्वपूर्ण फैसलों में और अगर हम देखें तो इसमें आ जाता है ई एम आई पेमेंट।
अगर आपने किसी बैंक से लोन ले रखा है तो आपको तीन महीने तक कोई भी लोन नहीं चुकाना पड़ेगा, यानी कि बैंक आपसे वो डिडक्ट नहीं करेगा। अब इसका मतलब ये नहीं हुआ कि इस तीन महीने के लोन को आपको माफ़ कर दिया गया है, वो बाद में बैंक आपसे वापस कर लेगी। ये सब इसलिए किया जा रहा है ताकि लोगों के पास में पैसा बना रहे। पैसा बना रहेगा तो वो खरीदने की उनमें जो क्षमता है वो बनी रहेगी, यानी कि मार्केट की जो डिमांड है वो कम नहीं होगी। इसीलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से ये सारे फैसले लिए गए हैं। सेकेंड पॉइंट पे हम यहाँ पर बात करते हैं वर्किंग कैपिटल लोन के। वर्किंग कैपिटल लोन वो लोन होता है जिस पर विभिन्न कंपनियां अपने रोजमर्रे के खर्चे के लिए लोन लेती है। इसमें आरबीआई ने कहा है कि ये कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे आने वाले छः महीने तक। इसके बाद एक्सपोर्ट क्रेडिट पीरियड, इसमें अगर हम बात करें तो वो कारोबारी जो एक्सपोर्ट से जुड़े हुए हैं और लॉकडाउन में तो कोई एक्सपोर्ट हो नहीं रहा है, तो इनके क्रेडिट पीरियड को बारह महीने से बढ़ाकर पंद्रह महीने तक कर दिया गया है। यानी कि ये अपना जो लोन है, इन्होंने जो भी लोन लिया है उसे आप पंद्रह महीने में भी वापस कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे हम आ जाते हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, यानी कि एग्जिम बैंक। अब जो भी कारोबारी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से जुड़े हुए थे, इस लॉकडाउन में उनको भारी नुकसान हुआ है, तो इनके लिए पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के एक क्रेडिट का इनके लिए पंद्रह हज़ार रुपये क्रेडिट की व्यवस्था की गई है, जो कि नब्बे दिनों का हो सकता है और इसे एक साल तक भी बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा अगर हम यहाँ कॉरपोरेट लोन की बात करें, यानी कि जो लोन कंपनियों को दिया जाता है वो लोन कॉरपोरेट लोन कहलाता है, तो इसमें पच्चीस परसेंट से बढ़ाकर तीस परसेंट कर दिया गया है। यानी कि अब वो कंपनी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से जो पच्चीस परसेंट तक लोन ले सकते थे वो अब तीन तीस परसेंट तक ले सकते हैं, यानी कि पाँच परसेंट ज़्यादा ले सकते हैं। इसके बाद अगर हम अगले बिंदु की तरफ जाएं तो यहाँ पर राज्यों को भी कुछ राहत दिया गया है आरबीआई की तरफ से। क्या है ये? तो ये है कंसोलिडेट सिंकिंग फंड के तहत ही। कंसोलिडेट सिंकिंग फंड क्या होता है? कंसोलिडेट सिंकिंग फंड क्या होता है? इस फंड में आ, राज्यों को जो है आरबीआई के पास में रकम जमा करवाना पड़ता है। आरबीआई इनकी रकम को कुछ रिजर्व रखता है ताकि राज्यों के ऊपर में जो कर्ज है उसे समय पर वसूला जा सके और समय पे पेमेंट के लिए पैसा निकाल सके राज्य। तो अब यहाँ पर इसके तहत में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने राज्यों को छूट दिया है और इस फंड के तहत यहाँ पर तेरह हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए एक्स्ट्रा निकाल सकेंगे राज्य, ताकि राज्य भी अपनी अर्थव्यवस्था को गति प्रदान करने के लिए यहाँ पर इन फंड का इस्तेमाल कर सकें। तो ये कुछ महत्वपूर्ण फैसले हैं जो आरबीआई की तरफ से लिए गए हैं। इसके अलावा आरबीआई ने इंडियन इकोनॉमी पर क्या कहा, तो यहाँ पर भी हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं। सबसे पहले जीडीपी ग्रोथ की, तो आरबीआई ने ये कबूला है कि इस फाइनेंशियल ईयर यानी कि दो हज़ार बीस और इक्कीस में आरबीआई का जो ग्रोथ रेट है वो निगेटिव रहने वाला है। कितना निगेटिव रहने वाला है इस पर आरबीआई ने किसी प्रकार से कोई टिप्पणी नहीं किया है, लेकिन ये कहा है कि जो ग्रोथ रेट है वो निगेटिव रहने वाला है।
और इसी वर्ष यानी कि अभी हाल फिलहाल में ही ग्लोबल रेटिंग एजेंसी मूडीज ने भी यहाँ पर कहा है कि भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो जीरो रहने वाली है। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन ने कहा है कि इस फाइनेंशियल ईयर में भारत की अर्थव्यवस्था वन पॉइंट टू परसेंट से ग्रो करेगी। और फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के प्रेसिडेंट हैं एन के सिंह, इन्होंने कहा है कि भारत का जो ग्रोथ रेट है इस फाइनेंशियल ईयर में माइनस सिक्स परसेंट से लेकर वन परसेंट के बीच रह सकता है। तो इस प्रकार से भारत की अर्थव्यवस्था किस प्रकार से रहने वाली है आप यहाँ पर देख सकते हो। और इस पूरी अर्थव्यवस्था पर कोविड नाइन्टीन में एक वीडियो आकाश सर ने भी बनाया, उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ मिल जाएंगे। तो उस वीडियो को भी अगर आप डिटेल से पढ़ना चाहते हो तो ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा इन्फ्लेशन पे भी यहाँ पर आर बी आई की तरफ से बात कही गई है। इन्फ्लेशन टारगेट रखा है आर बी आई ने फोर परसेंट का, यानी कि यही इन्फ्लेशन रेट टारगेट करता है ओवरऑल अगर हम देखें आर बी आई का, तो अगर आर बी आई का देखें तो R B I four percent inflation target करता है। लेकिन अगर आर बी आई के अनुसार देखें तो अप्रैल महीने में महंगाई दर जो है वो आठ दशमलव छः परसेंट पर पहुंच चुकी है। तो आने वाले समय में हम कह सकते हैं कि महंगाई दर भी बढ़ने वाली है। लेकिन आर बी आई का ये कहना है कि इस फाइनेंशियल ईयर के तीसरे और चौथे क्वार्टर में महंगाई दर जो है वो चार परसेंट तक वापस आ जाएगी। तो ये पूरा हमारा पहला टॉपिक था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अर्थव्यवस्था को गति प्रदान करने के लिए जिस प्रकार से बड़े फैसले लिए हैं उससे संबंधित। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है वो चक्रवात अम्फान से रिलेटेड है, यानी कि CYCLONE - अम्फान से रिलेटेड, जिसने हाल ही में भारत के पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के तट को प्रभावित किया है। यह एक उष्णकटिबंधीय यानी कि ट्रॉपिकल साइक्लोन था और भारत में जितने भी अगर अधिकांशतः हम साइक्लोन की बात करें तो वो ट्रॉपिकल साइक्लोन ही होता है। तो अगर आ, ये प्रश्न पूछा जाता है कि हाल ही में पश्चिम बंगाल के तट से टकराया अम्फान साइक्लोन कौन सा साइक्लोन था, उष्णकटिबंधीय चक्रवात था या आपका शीतोष्ण चक्रवात था, तो आंसर आप लगाइएगा ट्रॉपिकल साइक्लोन। और मैक्सिमम जो साइक्लोन होते हैं अधिकांशतः वो ट्रॉपिकल ही होते हैं। अगर इस साइक्लोन से रिलेटेड यहाँ पर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम देखें तो हमने आ, हमेशा न्यूज़ में देखा है कि जब भी साइक्लोन आने वाला होता है तो भारतीय मौसम विभाग द्वारा कुछ अलर्ट्स जारी किए जाते हैं। तो ये अलर्ट्स कितने प्रकार से होते हैं इस बात को भी ध्यान रखिएगा। सबसे पहला होता है येलो वार्निंग या फिर साइक्लोन अलर्ट भी हम लोग इससे कहते हैं। साइक्लोन आने से अड़तालीस घंटे पहले इस अलर्ट को जारी किया जाता है। इसके अलावा दूसरा होता है ऑरेंज अलर्ट या फिर इसे साइक्लोन वार्निंग भी कहते हैं। साइक्लोन आने से चौबीस घंटा पहले इसको जारी किया जाता है। और तीसरा होता है रेड अलर्ट या फिर इसे लैंडफॉल भी कहते हैं। एक्चुअल में जब साइक्लोन सुपर साइक्लोन में कन्वर्ट हो जाता है तो रेड अलर्ट या फिर लैंडफॉल जारी किया जाता है मौसम विभाग की तरफ से। इसके अलावा हम यहाँ पर थोड़ा सा बात चक्रवात के रूप में करें तो चक्रवात क्या होता है, लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में चारों ओर जब गर्म हवाओं का तेज आंधी चलता है तो उसे हम सिंपल वर्ड में अगर कहें तो साइक्लोन कहते हैं। साइक्लोन मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं, तो ये होते हैं दो प्रकार के। कौन कौन से? एक तो होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन जिसे हम लोग उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहते हैं। और दूसरा कौन सा साइक्लोन होता है? ये होता है टेम्परेट साइक्लोन, इसे हम लोग शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात भी कहते हैं। कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप लोगों को और ध्यान में रखना है। ये आपका हो गया नॉर्दर्न हेमिस्फीयर यानी कि उत्तरी गोलार्ध, और ये हो गया आपका साउदर्न हेमिस्फीयर यानी कि दक्षिणी गोलार्ध। तो जो दक्षिणी गोलार्ध यानी कि इस हेमिस्फीयर में जब कोई साइक्लोन आता है तो ये आपका क्लॉकवाइज होता है, यानी कि घड़ी की सुई के यानी कि घड़ी के सुई की दिशा में। और जब कोई नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कोई अगर साइक्लोन आता है तो ये घड़ी के दिशा के विपरीत होता है। ऐसा क्यों? ऐसा होता है पृथ्वी के घूर्णन गति की वजह से। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और भारत में जितने भी साइक्लोन आते हैं वो साइक्लोन कौन सा होता है, भारत कौन से गोलार्ध में है? यह है आपका उत्तरी गोलार्ध में। तो इसीलिए इस क्षेत्र में जो भी साइक्लोन आएगा वो आपका एंटी क्लॉकवाइज होगा, ठीक है। और भारत में जितने भी साइक्लोन आते हैं वो सारे साइक्लोन अधिकांशतः मैंने पहले ही बताया कि वो सब के सब होते हैं आपका उष्णकटिबंधीय साइक्लोन। यहाँ पर थोड़ा सा भारत में साइक्लोन से रिलेटेड भी देख लो। भारत में मुख्य रूप से अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में जो भी साइक्लोन आते हैं, और ये सारे साइक्लोन होते हैं आपका कौन सा? Tropical cyclone. तो कभी भी अगर पूछा जाए कि ये साइक्लोन कौन से टाइप का साइक्लोन था, अगर भारत में आया हुआ है, तो आप सीधा आंसर ट्रॉपिकल साइक्लोन पे लगाएंगे, ठीक है। चलिए, इसके अलावा चक्रवातों का नामकरण, आप जब कभी भी कोई साइक्लोन आता है तो उसका एक अलग नाम दिया जाता है, कभी तितली, कभी वायु और अब अम्फान। तो साइक्लोन का नाम देने में कोई टेक्निकल रीज़न नहीं होता है। जैसे जिस रीजन में साइक्लोन आने वाला रहता है, जैसे कि मान लीजिए हिंद महासागर क्षेत्र में साइक्लोन आने वाला है, तो हिंद महासागर में ये आठ देश चयन करते हैं कि इस साइक्लोन का नाम क्या रखा जाएगा। साइक्लोन का नाम मैं आप भी सुझा सकते हैं, राज्य भी सुझा सकता है, कोई देश भी नाम सुझा सकता है, और उसके बाद इस साइक्लोन का नामकरण रखा जाता है। यानी कि अगर कहने का मतलब है कि उस साइक्लोन का नाम है, सिंपल होना चाहिए, रिपीट नहीं होना चाहिए, आसानी से समझ में आने वाला होना चाहिए। तो इस तरह से साइक्लोन का नाम कोई भी सुझा सकता है और उसी के आधार पर इन आठ देशों की तरफ से फैसला लिया जाता है कि इस बार इस साइक्लोन का नाम क्या रखा जाएगा। इसी के तहत इस बार जो साइक्लोन का नाम रखा गया था वो अम्फान था और इसका नामकरण किसने किया था? थाईलैंड ने किया था। तो ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके प्रीलिम्स के लिए, यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक। चलिए, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है वो है हमारा लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा के बारे में। इस पर मैंने एक डिटेल में वीडियो भी बनाया था, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आपको ऊपर आई बटन पर क्लिक करोगे तो इस टॉपिक का पूरा डिटेल वीडियो मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि हाल ही में नेपाल की सरकार की तरफ से एक पॉलिटिकल मैप जारी किया गया और इस पॉलिटिकल मैप के जरिए भारत का ये तीन रीजन लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा को नेपाल के इस मैप में शामिल किया गया, जिसके बाद भारत की तरफ से कड़ी प्रतिक्रिया भी दी गई। और इससे पहले भी भारत सरकार की तरफ से एक रोड कंस्ट्रक्ट किया गया था जिसका उद्घाटन किया गया है। ये रोड बना है आपका धारचूला से लेकर लिपुलेख तक।
ये इसी रीजन में रोड आता है, इस पर भी नेपाल ने ऑब्जेक्शन खड़ा किया था। तो इस वजह से ये जो पूरा लोकेशन है हाल ही के समय में न्यूज़ में रहा है। और ये लोकेशन जो है तीनों, ये आपका तीन सौ पंचानवे स्क्वायर किलोमीटर का है, तो ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर लिपुलेख का लोकेशन और लिपुलेख के बारे में आपको ध्यान रखना है। तो लिपुलेख कहाँ है? इस तरफ आपका उत्तराखंड आता है इंडिया का, और इस तरफ आपका आता है नेपाल। अब ये लिपुलेख जो है आपका उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में आता है और लिपुलेख एक दर्रा है, यानी कि एक पास है। और लिपुलेख पास इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि जब कभी भी मानसरोवर यात्रा का जिक्र होता है तो लिपुलेख पास का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि इसी लेक से होकर मानसरोवर की यात्रा गुजरती है। और ये रहा धारचूला, और यहाँ से बाईस किलोमीटर का एक रोड बनाया गया है जिस पर विवाद नेपाल ने किया था, और इसी मार्ग से और इसी लिपुलेख से होकर यहाँ कैलाश मानसरोवर का यात्रा किया जाता है। इसलिए लिपुलेख का लोकेशन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान से रखिएगा। और एक ट्रीटी के बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा इसी टॉपिक से रिलेटेड, ये ट्रीटी है आपका सुगौली की संधि। सुगौली की संधि के तहत ही भारत और नेपाल के बीच जो सीमा निर्धारण है उसका निर्धारण किया गया था कब? अठारह सौ सोलह में। और इसी ट्रीटी का हवाला देते हुए नेपाल कहता है कि जो लिपुलेख, काला पानी और आपका लिपियाधुर्रा है, ये तीनों लोकेशन जो है वो नेपाल में है। तो सुगौली की संधि के बारे में याद रखिएगा, कब किया गया था? अठारह सौ सोलह में किया गया था। किसके किसके बीच में किया गया था? ब्रिटिश इंडिया और नेपाल के राजा के बीच में किया गया था। तो इतना चीज़ आपको इस टॉपिक के बारे में याद रखना है। लिपुलेख पास का लोकेशन याद रखिएगा, काला पानी के बारे में याद रखिएगा, लिपियाधुर्रा के बारे में याद रखिएगा, और इस टॉपिक में सुगौली की संधि के बारे में भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। ठीक, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये है शेकातकर कमेटी के बारे में। ठीक है, हाल ही में इस कमेटी के कुछ रिकमेंडेशन को भारत सरकार ने एक्सेप्ट कर लिया है, यानी कि लागू कर दिया है। इस रिकमेंडेशन के बारे में जानेंगे जो कि भारत सरकार ने लागू किया है, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर शेकातकर कमेटी के बारे में जान लेते हैं और इनके रिकमेंडेशंस किस प्रकार से थे उसके बारे में जान लेते हैं। तो इस कमेटी का गठन किया गया था वर्ष दो हज़ार सोलह में। उस समय के तत्कालीन जो रक्षा मंत्री थे मनोहर पारिकर, उनकी तरफ से इस कमेटी का गठन किया गया था। इस कमेटी के गठन करने का पीछे का उद्देश्य था सेना में सुधार करना, युद्ध की क्षमताओं को बढ़ाना और खर्च को संतुलित करना। इसी उद्देश्य के साथ में इस कमेटी का गठन किया गया था। उसके बाद इस कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशन दिए थे, जिसमें से एक रिकमेंडेशन को हाल ही में एक्सेप्ट कर लिया गया है और ये है बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड यानी कि जो फेसिंग है बॉर्डर पे उसको इम्प्रूवमेंट के लिए उन उन्होंने जो भी रिकमेंड दिया था उसको हाल ही में कैबिनेट की तरफ से अप्रूवल दे दिया गया है। तो हमेशा याद रखिएगा कि शेकातकर कमेटी किस क्षेत्र से संबंधित है या किस क्षेत्र में सुधार के लिए गठित किया गया है? तो हमेशा याद रखिएगा शेकातकर कमेटी जो है वो रक्षा क्षेत्र से संबंधित एक कमेटी थी जिसमें रक्षा क्षेत्र में युद्ध स्तर पर सुधार करने के लिए या फिर खर्चों को संतुलित करने के लिए गठित एक कमेटी थी। ठीक है, इसके अलावा एक तो हो गया पहली सिफारिश जो कि हाल ही में इसको लागू किया गया है, और कुछ दिन पहले ही राजनाथ सिंह जो कि हमारे रक्षा मंत्री भी हैं, इन्होंने मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज के लगभग नौ हज़ार तीन सौ चार पदों को समाप्त कर दिया है। और इन्होंने इसलिए ऐसा किया है क्योंकि इसी समिति ने ऐसा रिकमेंडेशन दिया था, तो इस समिति के रिकमेंडेशन के आधार पर ही ये दोनों फैसले लिए गए हैं और दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण फैसले हैं। इसके अलावा कुछ और यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम देखें तो इनके सिफारिश में और क्या क्या था, इनके रिकमेंडेशन में और क्या क्या था। इनके रिकमेंडेशन में एक पॉइंट ये भी था कि भारत का जो डिफेंस बजट होता है उसे दो पॉइंट पाँच परसेंट से तीन परसेंट के मध्य होना चाहिए। अभी कितना है? अभी जो दो हज़ार बीस और इक्कीस का जो बजट लाया गया इसमें टोटल जी डी पी का दो पॉइंट एक परसेंट डिफेंस पे खर्चा किया जाएगा। और अगर टोटल बजट का हिस्सा देख लें तो ये लगभग पंद्रह पॉइंट पाँच परसेंट के आसपास आ जाता है। और टोटल बजट कितना है इस साल रक्षा बजट, ये है आपका चार पॉइंट सात एक लाख करोड़ रुपए का। ठीक है, चलिए यहाँ पर थोड़ा सा और एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। दुनिया का सबसे पावरफुल डिफेंस कंट्री कौन सा है? तो वो है आपका यू एस ए। ये अपनी जी डी पी का चार परसेंट जो है वो रक्षा पे खर्च करता है। और यहाँ चाइना जो है अपनी जी डी पी का दो पॉइंट पाँच परसेंट खर्च करता है। और इसके अलावा अगर हम अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान की बात करें तो ये अपने जी डी पी का तीन पॉइंट पाँच परसेंट खर्च करता है। और भारत वर्तमान समय में दो पॉइंट एक परसेंट अपनी जी डी पी का रक्षा बजट पे खर्च करता है। लेकिन इस रिकमेंडेशन में कहा गया है कि भारत को कम से कम दो पॉइंट पाँच परसेंट से लेकर तीन परसेंट तक अपने बजट का रक्षा बजट पे खर्च करना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने और एक इम्पॉर्टेंट रिकमेंडेशन दिया था कि जो कि सेवा युद्ध महाविद्यालय है, जॉइंट सर्विस वॉर कॉलेज, इसकी स्थापना किया जाए ताकि युद्ध स्तर पर टेक्नोलॉजी के साथ में तैयार किया जा सके हमारी सेना को। तो इस कमेटी के बारे में याद रखिएगा और इस कमेटी के कुछ रिकमेंडेशन के बारे में आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का इंपॉर्टेंट टॉपिक है, नासा के वैज्ञानिकों ने एक पैरेलल यूनिवर्स को डिस्कवर किया है। पैरेलल यूनिवर्स का मतलब ये हुआ कि जिस यूनिवर्स में हम रहते हैं या फिर जो भी हमारा ब्रह्मांड है, इसके ही पड़ोस में एक और ब्रह्मांड स्थित है। इसको डिस्कवर किया है हाल ही में किसने? नासा ने किया है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर यह ध्यान रखिएगा कि जिस एंटीना की मदद से इस नए यूनिवर्स की खोज की गई है उसका नाम है अंटार्कटिक इंपल्सिव ट्रांजिएंट एंटीना। इस एंटीना के बारे में भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ये एंटीना कुछ इस प्रकार से दिखता है। इसी ने एक नए यूनिवर्स की खोज की है। इसके अलावा कुछ और यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की अगर मैं बात करूँ तो वैज्ञानिकों ने, नासा के वैज्ञानिकों ने ये कहा है कि आज से लगभग जब तेरह पॉइंट आठ बिलियन वर्ष पूर्व जब बिग बैंग हुआ था तो उसी समय तो हमारे यूनिवर्स के साथ यानी कि हमारे ब्रह्मांड के साथ और भी कई ब्रह्मांड बन गए थे, ऐसा भी कहना है इन वैज्ञानिकों का। अगर ये जो नया यूनिवर्स डिस्कवर किया गया है, अगर इसके बारे में कुछ एक आध और इम्पोर्टेंट फैक्ट यहाँ पर देखें तो यह जो हमारे यहाँ समय चलता है इसके विपरीत यहाँ समय चलता है, यानी कि उल्टा समय चलता है। तो इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। स्टीफन हॉकिंग के अनुसार एक पॉइंट यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा, इनका लास्ट जो रिसर्च पेपर था वो दो हज़ार अठारह में पब्लिश हुआ था। इन्होंने अपने रिसर्च पेपर में भी कहा था कि हमारा जो यूनिवर्स है इस यूनिवर्स के अलावा भी कई और यूनिवर्स हो सकते हैं। तो स्टीफन हॉकिंग ने ये अनुमान पहले ही लगाया था और अब नासा की तरफ से एक पैरेलल यूनिवर्स को खोजा गया है। तो याद रखिएगा किस एंटीना की मदद से खोजा गया, और हालांकि अभी उस यूनिवर्स का किसी प्रकार से कोई नामकरण नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी आप लोगों को ध्यान में रखना है और उस एंटीना का नाम ध्यान में रखना है जिसे मैंने आपको बताया। ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। ये है हमारा गोल कार्यक्रम। गोल का फुल फॉर्म है यहाँ पर गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स। ये शुरू किया गया है किसकी तरफ से? जनजातीय मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स की तरफ से शुरू किया गया है। किन के लिए शुरू किया गया है? तो जनजातीय यानी कि आदिवासी युवाओं के लिए किया गया है। फेसबुक के साथ में मिलकर भारत सरकार के जनजातीय मंत्रालय ने इस मिशन को शुरू किया है। याद रखिएगा फेसबुक का नाम इसके साथ में मिलकर किया है। प्रीलिम्स के लिए यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है कि इसके साथ में मिलकर किया है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर हम इस गोल का ऑब्जेक्टिव देखें तो इसको शुरू करने के पीछे का उद्देश्य है आदिवासी युवाओं को सामने लाना, उन्हें सशक्त बनाना, उन्हें कैपेबल बनाना, इसका ऑब्जेक्टिव है। और अगर हम देखें तो यह गोल प्रोग्राम जो है ये इसका सेकेंड फेज अभी अभी शुरू किया गया है फेसबुक के साथ में मिलकर। इसमें पाँच हज़ार युवा जनजातियों को शामिल किया जाएगा जो एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं या प्रोफेशनल्स हो सकते हैं या कोई आर्टिस्ट हो सकते हैं। इनको डिजिटल माध्यम से स्किल्स प्रोवाइड करवाया जाएगा इस गोल कैंपेन के तहत। और ये मैंने बोला कि ये सेकंड फेज है, तो इसका फर्स्ट फेज कब आया था? इसका प्रथम चरण शुरू हुआ था आपका फरवरी दो हज़ार उन्नीस में, जो कि चला था अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस तक। और यह एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर फर्स्ट फेज में चलाया गया था, जो कि भारत के पांच राज्यों में चलाया गया था। लेकिन अब इसका सेकेंड फेज शुरू हो चुका है। तो कौन से मंत्रालय की तरफ से गोल कार्यक्रम चलाया गया ये ध्यान रखिएगा, किन के लिए चलाया गया ये ध्यान रखिएगा, सेकंड फेज शुरू हुआ ये ध्यान रखिएगा, फर्स्ट फेज कब से शुरू हुआ था ये ध्यान रखिएगा। इतनी बातों को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, इसका ऑब्जेक्टिव भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट का टॉपिक है वो बारह सौ एच पी इलेक्ट्रिक इंजन के बारे में है। हाल ही में भारतीय रेलवे की तरफ से भारत का सबसे पावरफुल लोकोमोटिव इंजन चलाया गया है, जो कि बारह हज़ार हॉर्स पावर का है।
और बारह हज़ार हॉर्स पावर यानी कि इतनी शक्तिशाली लोकोमोटिव इंजन चलाने वाला भारत जो है दुनिया का छठा देश बन चुका है। और इस लोकोमोटिव इंजन को बनाया गया है मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत और इस इंजन को फ्रांसीसी कंपनी की मदद से बनाया गया है जिस कंपनी का नाम है एल्स्टॉम। तो ये भी याद रखिएगा, यहाँ से प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है। और इस लोकोमोटिव इंजन का निर्माण किया गया है बिहार के मधेपुरा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव में। और इसकी गति जो हो सकती है वो एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हो सकती है और इसी गति पर ये छह हज़ार टन का बोझ जो है अपने साथ खींच सकती है। तो याद रखिएगा बारह हज़ार एच पी इलेक्ट्रिक इंजन का, जिसे कि भारतीय रेलवे की तरफ से बनाया गया है फ्रांस के मदद से, और ये भारत का सबसे पावरफुल रेलवे इंजन है। चलिए ठीक है, इंपॉर्टेंट हो सकता है प्रीलिम्स के लिए, ध्यान में रखिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट का हमारा टॉपिक है, हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से भारत के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया है। प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखिएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन का कार्यकारी अध्यक्ष हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा भारत के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को। और इन्होंने किन की जगह लिया? इन्होंने जगह लिया है जापान के डॉक्टर हिरोकी नाकातानी का। और इन्होंने और इन्होंने इनका जगह कब लिया? बाईस मई को। तो याद रखिएगा डॉक्टर हर्षवर्धन को विश्व स्वास्थ्य संगठन का कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष अपॉइंट किया गया है। ठीक है, चलिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आप लोगों को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी याद रखना है। इसको इस्टेब्लिश कब किया गया? सेवेंथ अप्रैल नाइनटीन फोर्टी एट को किया गया है। टोटल मेंबर्स इसके प्रेजेंट टाइम पर एक सौ चौरानवे हैं और स्विट्जरलैंड की राजधानी जिनोवा में इसका हेडक्वार्टर है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है वो है हमारा इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे यानी कि जैव विविधता दिवस। प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है बाईस मई को। दो हज़ार बीस में इसका थीम याद रखिएगा। थीम क्या है? हमारे समाधान प्रकृति में है, यानी कि our solution are in nature. Theme याद रखिएगा, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। और अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस को मनाने की शुरुआत कब हुई थी? इसका शुरुआत हुआ था बीस दिसंबर दो हज़ार को संयुक्त राष्ट्र के एक सभा में इसका प्रस्ताव जो है अंगीकृत किया गया था। उसी समय से यह जो है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। कई बार प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया है, डेट याद रखिएगा बाईस मई को मनाया जाता है। ठीक, चलिए इसके बाद जो हमारा आज का लास्ट का टॉपिक है वो है ओपन स्काइज संधि यानी कि ट्रीटी ऑफ ओपन स्काइज से रिलेटेड। हाल ही में ये न्यूज़ में क्यों है? तो ये न्यूज़ में इसलिए है कि हाल ही में इस ट्रीटी से अमेरिका बाहर हो चुका है, यानी कि उसने घोषणा कर दिया है। इस ट्रीटी के बारे में अगर हम बात करें कि आखिर ये ट्रीटी है क्या, ये संधि है क्या, तो ये चौंतीस देशों के मध्य हुआ एक संधि है जो कि वर्ष दो हज़ार दो में हुआ था। इस संधि के अनुसार ये चौंतीस देश अपने विमान को एक दूसरे देशों के क्षेत्र में उड़ा सकते हैं, यानी कि अनुमति इनको होती है, विदाउट परमिशन भी उड़ा सकते हैं। और यह संधि कब हुआ था?
दो हज़ार दो में हुआ था। हालांकि भारत इस संधि का हिस्सा नहीं है, लेकिन भारत भी इस प्रकार के एक संधि के साथ में किसी देश के साथ में जुड़ा हुआ है जो कि दो हज़ार सोलह और सत्रह में हुआ था, वो हुआ था जापान के साथ में। ठीक है, तो भारत इस प्रकार की संधि से सिर्फ एक देश से जुड़ा हुआ है, जापान के साथ में, लेकिन ओपन स्काई संधि इस चौंतीस देश में भारत नहीं आता है। लेकिन आपको इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर होनी चाहिए। ठीक है, तो और अमेरिका इस संधि से बाहर क्यों निकला? तो रूस से यहाँ पर उसकी नाराज़गी थी। उसका कहना है कि रूस जो है इस संधि का पालन नहीं कर रहा है, इसलिए अमेरिका इस संधि से बाहर हो चुका है। तो ये था हमारा पूरा आज का नेशनल current AFFAIR और इंटरनेशनल current AFFAIR का एनालिसिस। आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आने पे लाइक कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।